ग्रह नक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल। इस दिन सूरिदेव अपना राशी परिवर्तन करेंगे इसलिए धनू सक्रांती का महापर्व भी इसी दिन रहेगा भरनी नामक नक्षत्र होगा तथा मेंस रासी में चंद्रमा बिद्यमान रहेंगे। करके तीन बजे तक रहेगा। राहुकाल के दोरान कोई वीशोबिया मागली कारिक्रम आपको संपन नहीं करना चाहिए। हलाकि राहुकाल का नर्णे आप अपने ख्षत्र के पंचांग अथ्वा के लिंडर के अनुसर कर सकते हैं। क्योंकि राहुकाल कई स्थानों पर माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है। देनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहुके राजा सूरीदेव जोकी व्रश्चिक राशी में और दो पाहर के पश्चात धनु राशी में प्रमिश्च कर जाएंगे। चंद्रमा जोकी मेश राशी में, मंगल गरह व्रश्चिक राशी में, बुद्ध गरह धनु राशी में, देव गुरु ब्रहस्पती जोकी कुम्ब राशी में, शुक्र गरह मकर राशी में, शनिदेव मकर राशी में, राहु व्रशब तथा केतू व्रश्चिक राशी में व सरप्राप्त हो सकते हैं तो अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राश्यवालों का देनिक राश्यवल पताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंतर तक जरूर देखेगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की आज का दिन अधिक तम समय आप अपने व्यक्तित को निखारने में व्यतीत करेंगे आत्म अवलोकन में व्यतीत होगा इसे आपको बहुत मानसिक शान्ती अनुभव होगी अर्थिक दृष्टी से दिन उपलब्धी कारक है धन लाब होगा रुका हुआ पैसा मिलेगा नए आमदानी के स्रोथ भी आपके बन सकते हैं उपाई के रूप में मसूर की डाल का दान किसे भी गरिब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा उसको संपन न करेंगे तो बहुत ही फाइदेमन साबित होगा आज आपका कोई सपना साकार होने वाला है इसने अपने सभी कारियों पर पूरी तरह ध्यान केंद्रित रखे वे ध्यारतियों को प्रतियोगी परिक्षा में उचित परिणाम हासिल होगे और उपाई के रूप में भगवान शंकर जी के मंदिर में सफेद रंग का फूल चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक तीन होगा भगिशाली रंग आपका ओरेंज होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की धर्म और अध्यात्म के प्रती विश्वास आपके अंदर शांती और सकारत्मक उर्जा का संचार करेगा जीवन के प्रतियक पहलू पर सकारत्मक दरश्टिकोन रखना आपको बहतरीन उपलब्दी हासिल करवाएगा नया वाहन, नई भूमी, नया काम या कोई भी ऐसा कार्य आपको मिलने वाला है जो बहुत दिनों से प्रतिक्षारत था याने जिसकी आप प्रतिक्षा कर रहे थे उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की, घर में परिवर्तन की योजना बनेगी या फिर घर बदलने का विचार भी आप कर सकते हैं सकरात्मक विचार उसे आप भरपूर रहेंगे अगर प्रापर्टी या किसी अन्यमुद्दे को लेकर रिष्टेदारों के बीच गलत फेमिया चल रही है तो वो किसी के बीच बचाओ से या मध्यस्ता से दूर हो जाएगी आपसी संबंद आपके पुना अच्छे हो जाएंगे उपाय के रूप में चावल का दान किसी भी जर्वतमन व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की पिछले कुछ समय चे चली आ रही और्थिक समस्याओं का निवारन होगा काफी समय से रुका हुआ पैसा भी आपको वापस मिल जाएगा घर का माहुल पाजटिव रहेगा अपनी पढ़ाई के प्रती बच्चों की पूर्ण एकागरता रहेगी दूसरों की समस्या में न उल्चे तो ही बहतर रहेगा पढ़ोसियों के साथ किसी बात को लेकर के कहा सुनी या वेचारिक मदभेद उत्पन हो सकते हैं किसी कर्मचारी की लापरवाही के कारण आपको परिशानी पैदा हो सकती है इसलिए प्रत्य कारियों में साथानी बरतना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा और उपाई के रूप में लाल रंग का फल यदि आप भोजन के बाद खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की इस समय ग्रहों के इस्तिती बहतरीन उपलब्धियां आपको प्राप्त करने का योग बना रही है अब अपने अंदर अद्भूत उर्जा वा आत्मेश्वास महसूस करेंगे तथा कारिक्षमता में इज़ाफा होगा अपने मन मताबिक कारि करने से आपको रहात मिलेगी किसी किसी समय भाउकता और आलस्सी की वज़े से बनते बनते कामों में रुकावट आ सकती है इसलिए लापरवाही न बरते सभी कारियों को गंभीरता पुर्वक आपको करना चाहिए उपाई के रूप में यदिया भगवान विश्नुजी के मंदिर में केला चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की कुछ लाबदायक संपर्क सूत्र इस्थापित होंगे दूसरों की समस्यावववकारियों को सुलजाने में आपके महत्त पूर्ण भूमी का रहेगी आपके लिए बहतर सम्मान जनक इस्तितियां बनेगी घर में बच्चों की किलकारी संबदित कोई शुब सूचना या अच्छा समाचार मिलने वाला है संतान की उन्नती तथा प्रगती होगी नय वाहन नई जंबेडारी आपको मिलने वाली है प्रापर्टी में भी आपको फाइडा हो सकता है उपाई के रूप में मीठा दही शंकर भगवान के मंदिर में दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं वर्ष्चिक रासी की बहारी गतिविधियों तथा मित्रों के साथ संपरकों को और अधिक मजबूत करने के लिए दिन उत्तम है भाग्या आपके लिए लाबदायक परिस्तियों का निर्मान करेगा घर की सुकसुईधाओं संबंदी कारियों में आपका समय वितीत होगा कुछ नकरत्मक प्रबत्ति के लोग आपको नुकसान पहुचाने का प्रयास कर सकते हैं आपको मान सम्मान को भी बचा कर रखने की आउशत्ता होगी और किसी व्यक्ति से यदि आप सोदेवाजी करते हैं लेंदेन करते हैं तो उसके बारे में चान बीन करना बहुत अवश्यक होगा वरना आप नुकसान में आ सकते हैं और उपाई के रूप में घर से निकलते समय गुड़ खाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की आज रोज मर्रा की दिन चरिया से हट कर कुछ रचनात्मक और रुची संबंधी कारियों में आपका समय वितित होगा किसी रिष्टिदार के साथ चलिया रही पुरानी समस्या का समाधान किसी के मध्यस्ता से हल हो जाएगा कुल मिलाकर के समय खुश्टुमा रहेगा रिष्क प्रवत्ति के लोगों को जो है आज सावधानी बरतना चाहिए किसी भी काम में रिष्क न लेना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप पीले रंग की कोई भी वस्तु का डान किसी भी गरीव या जरवत्मन व्यक्ति को करेंगे तो आपका डेन शुफलदाई सावित होगा आपका भगिशाली अंक तीन होगा भगिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हीं मकर राशी की धार्मिक वा अध्यात्मिक शेत्र में आपको फाइदा होगा आपका रुजान वहाँ पर ज्यादा रहेगा आपको मनसिक वा शारीरी ग्रूप से स्वस्त भी महसूस करेंगे कोई महत्वपूर्ण सूचना या समाचार मिलेगा जिसे मन आपका प्रसन रहेगा कोई समय से आपने जो लक्ष निर्धारित किया हुआ है आज उसे पूरे करने का उचित समय है अपने गुस्से पर आपको नियंत्रन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय लोंग इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते ही कुम्पराशी की आज आपको महत्तुपूर्ण समाचार मिलने वाला है कोई महत्तुपूर्ण जिम्मेडारी भी आपको मिल सकती है धनलाप के साथ साथ नए घर की सुब सूचना भी आपको प्राप्त हो सकती है पदोन्नती के साथ साथ आपको कोई ऐसा काम भी मिलेगा जिसका बहुत दिनों से आपको इंतिजार था अर्थी की सितियां बहतर हो जाएगी कलात्मक क्रियाप कलापों में आपकी रुची रहेगी अपने मन के मुटाबिक कारी करने से आपको सुकून और प्रसनता प्राप्त होगी दूसरों पर विश्वास करने की बजाए अपनी अंतरात्मा के नरणय को आपको प्राप्त मिक्ता देना चाहिए आपको अबशी ही उचित मार्ग दरसन प्राप्त होगा किसी दोस्त या रिस्तिदार का साथ आपके लिए बहुत ज़्यादा उपलब्धी कारक रहेगा और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में यदि आप बादाम चड़ाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आपकी हिम्मत और साहस आज बहुत अधिक रहेगी और उसी के बल बूते पर आप बहतरिन परिनाम भी हासिल करेंगे दो परबार इस्तितियों में सुधार होगा धनलाब होगा परिवार में खुशियाओ का आगमन होगा शुब और मैंगली कारिकरम की योजना भी बनेगी और उपाई के रूप में घर के मंदिर में शहत चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाई तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साध अधर से लिवाट